हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है MY KC POINT में। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे Lucent GS Biology का Prctice Set नंबर 6 और इसके पहले जितने भी Prctice Set अपलोड हुए हैं सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं या Playlist में जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न होंगे सभी प्रश्न जैव-विकास से संबंधित प्रश्न होंगे। तो देखते हैं पहला प्रश्न, जैव-विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया? लैमार्क के द्वारा ही सर्वप्रथम जैव-विकास को समझाया गया था। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि प्रारंभिक निम्न कोटि के जीवों से क्रमिक परिवर्तन द्वारा अधिकाधिक जीवों की उत्पत्ति को ही जैव-विकास कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, लमार्कवाद का मूल सिद्धांत क्या है? उपार्जित लक्षणों की वंशागति। उपार्जित लक्षणों की वंशागति ही लमार्कवाद का मूल सिद्धांत है। नेक्स्ट प्रश्न है, जीवों के प्राकृतिक चयन का सिद्धांत प्रतिपादित किया किसने प्रतिका प्रतिपादित किया? तो डार्विन के द्वारा प्रतिपादित किया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, योग्यतम की उत्तरजीविता, योग्यतम की उत्तरजीविता का प्रतिपादन किया है किसने किया है? तो यह भी डार्विन के द्वारा ही प्रतिपादित किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्परिवर्तन के सिद्धांत के जन्मदाता हैं। उत्परिवर्तन के सिद्धांत के जन्मदाता कौन हैं? तो डी ब्रिज। डी ब्रिज ही उत्परिवर्तन के सिद्धांत के जन्मदाता हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, समरूप अंग होते हैं। समरूप अंग किसके होते हैं? तो जो कार्य में समान होते हैं वही समरूप अंग माने जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, समजात अंग क्या होते हैं? समजात अंग का मतलब है जो रचना में, जो र, रचना में होते हैं वही अंग जो होते हैं वो समजात अंग कहलाते हैं। समजात अंग कौन कहलाते हैं? तो ऐसे अंग जो विभिन्न कार्यों के लिए उपयोजित होने के कारण काफी असमान दिखाई देते हैं, परंतु मूल रचना एवं भ्रूणीय परिवर्धन में समान होते हैं, वही समान अंग कहलाते हैं। जैसे उदाहरण के लिए ले लें, जैसे सील के फ्लिपर, चमगादड़ के पंख, घोड़े के अगली टांग, बिल्ली का पंजा और मनुष्य के हाथ की मौलिक रचना एक जैसे ही होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, नेचुरल सिलेक्शन द्वारा ओरिजिन ऑफ लाइफ पुस्तक किसने लिखी थी? चार्ल्स डार्विन के द्वारा। चार्ल्स डार्विन के द्वारा ही एक पुस्तक लिखा गया था जिसका नाम था ओरिजिन ऑफ लाइफ। नेक्स्ट प्रश्न है, ऐसे अंग जो विभिन्न कार्यों में उपयोग होने के कारण काफी असमान हो सकते हैं, लेकिन उनकी मूल संरचना एवं भ्रूणीय प्रक्रिया में समानता रहती है, वे कहलाते हैं समजात अंग। वे समजात अंग कहलाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, जैव विकास के संदर्भ में सांपों में अंगों का लोप होने को स्पष्ट किया जाता है, किसके द्वारा स्पष्ट किया जाता है? तो अंगों का उपयोग तथा अनुप्रयोग किए जाने से यह बातें स्पष्ट होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, जीवन की उत्पत्ति हुई, जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई? तो साइंस मानता है कि जीवन की उत्पत्ति जल में हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, जीवन की उत्पत्ति के समय स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाई जाती थी। ऑक्सीजन जो थी उस समय स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाई जाती थी। नेक्स्ट प्रश्न है, विकास की प्रक्रिया में मनुष्य का निकटतम प्रणाली है बंदर। बंदर ही निकटतम प्रणाली, निकटतम प्राणी है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य में अवशेषी अंग है। इस मनुष्य में अवशेषी अंग कौन होता है? तो कर्ण पल्लव पेशियाँ जो होती है वह एक प्रकार की अवशेषी अंग होती है। अब बात आता है कि अवशेषी अंग किसे कहते हैं, अवशेषी अंग क्या होता है? तो ऐसे अंग जो जीवों के पूर्वजों में पूर्ण विकसित होते हैं, परंतु वातावरणीय परिस्थितियों में बदलाव से उनका महत्व समाप्त हो जाने के कारण विकास क्रम में इनका क्रमिक लोप होने लगता है, वो उसे ही अवशेषी अंग कहलाते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपको एग्जाम्पल में हम अभी बताया कि कर्ण पल्लव हो गया, त्वचा के बाल हो गया, इन सारे ही, इन सभी ही अवशेषी अंग का उदाहरण है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रयोग और अनुप्रयोग का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? लमार्क के द्वारा ही प्रतिपादित किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, पक्षियों और कीटों के पंख कैसे होते हैं? समवृत्ति। पक्षियों और कीटों के जो पंख होते हैं वह समवृत्ति होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य में लगभग कितने अवशेषी अंग पाए जाते हैं? तो मनुष्य में लगभग 100 अवशेषी अंग पाए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वप्रथम प्रकाश संश्लेषी जीव कौन थे? तो सर्वप्रथम प्रकाश संश्लेषी जीव साइनोबैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया ही प्रकाश संश्लेषी जीव थे। नेक्स्ट प्रश्न है, पक्षियों का विकास कैसे हुआ? तो पक्षियों का विकास सरीसृपों से हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, उपार्जित लक्षणों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो उपार्जित लक्षणों का अध्ययन टारोलॉजी कहलाता है। उपार्जित लक्षणों का अध्ययन ही टाट्रोलॉजी कहलाता है। और एक बात और जान लें कि मनुष्य में लगभग सौ अवशेषी अंग पाए जाते हैं। मनुष्य में लगभग सौ अवशेषी अंग पाए जाते हैं और सर्वप्रथम प्रकाश संश्लेषी जीव साइनोबैक्टीरिया ही थे। फ्रेंड्स, इसमें जैव-विकास से संबंधित इतना ही प्रश्न, इतने ही तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस सेट में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेट में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।